सत श्री अकाल बेटा जी, ये एक कंपास है जहाँ पर ये कंपास नीडल अभी नॉर्थ की तरफ डिफ्लेक्ट हो रही है। तो इसमें एक मैग्नेट ही है छोटा सा, तो अगर उसे किसी तरह से भी डिफ्लेक्ट करना हो मुझे तो इसके पास मैं कुछ मैग्नेट ले आऊँ तो यहाँ पर मुझे डिफ्लेक्शन मिल जाएगी, यानी कि ये जो कंपास की नीडल है वो मूव होना शुरू हो जाएगी। देखिए यहाँ पर मैं ये मैग्नेट लेके आता हूँ, ये मैग्नेट तो इसी से मैं से कुछ ना कुछ डिफ्लेक्शन ला सकता हूँ। तो ये मैग्नेट की वजह से हो रहा है, मैग्नेट पास में आएगी तो इसने डिफ्लेक्ट होना है, यानी कि मैग्नेट मैग्नेट इंटरेक्ट कर रहे हैं। थोड़ी देर इसको सेटल होने देते हैं। बट अगर मैं मैग्नेट ना लाऊं और एक ये सिंपल सी wire जो है, ये wire जैसे घरों में wire होती है कि पतली सी wire है जिसमें करंट जा सकता है, डायरेक्ट करंट यानी कि जो बैटरी से करंट मिलता है वो इससे पास किया जा सकता है। तो इसके कारण क्या मैं इस मैग्नेट को, ये जो कंपास के अंदर मैग्नेट है, इसको डिफ्लेक्ट कर सकता हूँ? तो यहाँ पे लगाया, अरे यहाँ तो कुछ नहीं हो रहा। रुकिए, अभी तक हमने इसके अंदर करंट नहीं भेजा। अब मैं करंट ऑन कर देता हूँ, यानी कि इस wire के थ्रू कुछ करंट जाता है और फिर उसको इस कंपास के मैग्नेट जो है इसके पास लेके जाते हैं और देखते हैं क्या डिफ्लेक्शन करता है। देखिए अब इस wire में कुछ करंट आ गया है। अब इसको जैसे ही मैं कंपास के पास लेके जाता हूं तो ये देखिए ये डिफ्लेक्शंस दिखा रहा है। ऐसा ही नहीं लग रहा कि जैसे हम एक मैग्नेट को पास में लेके आ रहे थे और फिर वो डिफ्लेक्ट कर रहा था। यानी कि हम कह सकते हैं ये जो wire है ये एक मैग्नेट की तरह ही काम करने लग पड़ी है, बशर्ते इसमें करंट हो। अगर करंट नहीं होगा तो कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगी, पर अगर करंट होता है तो ये देखिए आप मैग्नेट को मूव कर सकते हैं, मैग्नेट में डिफ्लेक्शन ला सकते हैं। जैसे ही हम इसे करंट को बंद करते हैं तो अब ये wire हमारी किसी काम की नहीं, यानी कि ये कुछ भी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट नहीं करेगी। चाहे कुछ भी कर लीजिए, मैग्नेट को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कंपास डिफ्लेक्ट नहीं होगा। यही एक्सपेरिमेंट जो है वो कहलाया जाता है Oersted Experiment.